दिसंबर मंथ 2024 साल का बड़ा भर्ती आ चुका है। सीधा सीधा आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हैं, ज्वाइन Indian Coast Guard का ये भर्ती है। Coast guard assistant commandant recruitment 2024 और 2026 बैच का ये आप लोगों का 2026 साल का बैच का ये भर्ती है, ठीक है। Coast guard CG CAT 2026 batch, short details of notification. चलिए डिटेल्स में बात करेंगे, आवेदन कब से कब तक होगा, कौन कौन फॉर्म फिलअप कर सकता है, एलिजिबल क्राइटेरिया क्या है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का डिमांड क्या है, फिजिकल क्राइटेरिया क्या है, एज लिमिट कितना। शुरू करते हैं वीडियो को। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। आप लोगों को बता दूं, फॉर्म फिलअप 5 दिसंबर से शुरू होगा 2024 साल, ठीक। लास्ट डेट 24 दिसंबर 2024 साल में ही खत्म हो जाएगा, शाम साढ़े पाँच बजे तक लिंक एक्टिवेट रहेगा। बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसीड्योर का। स्टेज वन का एग्जाम डेट दे दिया गया है, 25 फरवरी को स्टेज वन का एग्जाम डेट होगा, ठीक। एडमिट कार्ड एग्जाम डेट के 10 से 15 दिन पहले निकल जाएगा। स्टेज टू का एग्जाम मार्च मंथ 2025 में कंडक्ट कराया जाएगा। भैया आप लोगों को एग्जाम डेट भी यहाँ बता दिया गया है, तो एलिजिबल रहिएगा तो फॉर्म को भर के तैयारी शुरू कर दीजिएगा। फॉर्म भरने के लिए जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को तीन सौ रुपीज़ चालान देना होगा। एससी एसटी कैंडिडेट को कोई भी चालान पे नहीं करना होगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे अब हम लोग, आगे बढ़ के एज लिमिट देखेंगे। 1 जुलाई 2025 साल एज ऑन काउंट होगा। मिनिमम एज 21 साल से लेकर मैक्सिमम एज 25 साल जनरल कास्ट वालों का। ओबीसी है तो 3 साल छूट होगा, यानी कि 28 साल तक भर सकते हैं। एससी एसटी है तो 5 साल छूट मिलेगा, यानी कि 30 साल तक भर सकते हैं, ओके। आगे बढ़ेंगे, 140 खाली पोस्ट है जिस पे ऑनलाइन आवेदन कराया जा रहा है, जिसमें से 110 जनरल ड्यूटी जीडी का है और टेक इंजीनियर इलेक्ट्रिकल पोस्ट का 30 वैकेंसी है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, देख लेंगे अब पोस्ट वाइज एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का demand. General duty GD male के लिए बैचलर डिग्री विथ मिनिमम 60% मार्क्स ऑल सेमेस्टर, ठीक है। Math physics subject ten plus two level examination अगर है तो भर सकते हैं। General duty graduation pass out है, सब सेमेस्टर में 60% मार्क्स होना होगा और टेन प्लस ट्वेल्व यानी कि ट्वेल्व क्लास में मैथ और फिजिक्स आप लोगों का होना होगा, तभी आप लोग फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब टेक्निकल मैकेनिकल मेल डिपार्टमेंट में BE BTech engineering degree in naval architecture and mechanical of marine और automotive of mechatronics industrial and production और मेटालर्जिकल एंड डिज़ाइन और एरोनॉटिकल एरोस्पेस विथ मिनिमम 60% मार्क्स, साथ में मैथ फिजिक्स एज सब्जेक्ट, 12 क्लास में मैथ और फिजिक्स रहना होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अब, और एक यहाँ पर पोस्ट है technical electrical electronics male department, same चीज़ है यहाँ पर engineer degree in electrical and electronic और टेलीकम्युनिकेशन, इंस्ट्रूमेंटेशन और instrumentation and control electronics and communication of power engineering और पावर इलेक्ट्रॉनिक विथ मिनिमम साठ percent marks. Ten plus two में मैथ फिजिक्स रहना होगा, तभी आप लोग आवेदन कर सकते हैं। पूरा जानकारी आप लोगों के समक्ष रख दिया हूँ। फिजिकल डिटेल्स का इसमें कोई डिमांड नहीं रहता है, बस मेडिकल फिट होना होता है। बाकी जानकारी दे दिया हूँ। पाँच दिसंबर से लिंक एक्टिवेट हो जाएगा, जल्द से जल्द फॉर्म को भर दीजिएगा। ज़रूरतमंदों के पास इस वीडियो को शेयर कर दे। नेक्स्ट वीडियो में इसका एग्जाम पैटर्न और सिलेबस को लेकर हम लोग बात करेंगे। चलिए आज का वीडियो यहीं पे छोड़े जाता हूँ, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ, कुछ नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए आज का मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।